जय हिंद। इस वीडियो में लोग KBC global limited कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, एक छोटा सा पेनी स्टॉक जानेंगे कि कंपनी कैसी है, अर्थात इसका जो बिजनेस मॉडल और जो फंडामेंटल है, इसके हिसाब से क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या अगर कोई व्यक्ति पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं और उन्हें नुकसान हो रहा है तो अब ऐसे में उन्हें आगे क्या करना चाहिए, उनकी आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी, इस वीडियो में इन्हीं सब मुद्दों पर एकदम आसान भाषा में बात होगी। बस आप लास्ट तक बने रहिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखेंगे यह जो KBC global लिमिटेड कंपनी है, कारदा ग्रुप का ही एक पार्ट है। कारदा ग्रुप का आपने नाम सुना, काफ़ी बड़ा और पुराना बिजनेस हाउस है। देखेंगे तो यह कंपनी महाराष्ट्र बेस्ड कंपनी है। इसका जो मेन बिजनेस होता है महाराष्ट्र साइड में ही होता है और यह एक रियल एस्टेट की कंपनी है और ज़्यादातर यह रेसिडेंशियल और कमर्शियल आवास तथा फ्लैट बनाने का काम करती है। बिजनेस मॉडल समझ गए। मार्केट कैप है कंपनी का सात सौ बाईस करोड़ रुपया, लगभग साढ़े सात सौ करोड़ रुपये का इस कंपनी का वैल्यूएशन है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो ग्यारह रुपया पच्चीस पैसा है आज के दिन का शेयर प्राइस, और अभी देखेंगे तो डाउन जा रहा है। अब इसे तो काफ़ी दिनों से डाउन ही जा रहा है। समझिए, हाई लगा चुका है बाईस रुपया साठ पैसा का। यह हाई है जो बाईस रुपया साठ पैसा का, ये इसने पिछले साल अगस्त में बनाया था और उसके बाद से शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। फाइनली 16 नवंबर से देखेंगे तो 16 फरवरी तक इस कंपनी का शेयर प्राइस एक कंसोलिडेशन रेंज में रहा, यानी कि एक दो प्राइस के बीच में जब किसी कंपनी का शेयर प्राइस फिक्स हो जाता है, ना उससे ऊपर जाता है ना नीचे आता है, तो उसको कंसोलिडेशन रेंज या साइडवेज रेंज कहते हैं। तो यह लगभग तीन माह तक कंसोलिडेशन रेंज में रहा। और सामान्यतः होता है ऐसा है कि जब किसी कंपनी का शेयर प्राइस कंसोलिडेशन रेंज में चला जाता है तो और जब उससे बाहर निकलता है तो सामान्यतः ऊपर ही जाता है, मतलब शेयर प्राइस बढ़ता है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ। सत्रह फरवरी को दिन, यानी कि जिस दिन इसका प्राइस सोलह रुपये पैंतालीस पैसा था, उस दिन से यह कंसोलिडेशन से बाहर निकला, लेकिन और नीचे जाने लगा। और 17 फरवरी से 31 मार्च तक कंपनी का share price continuous down trend में रहा। फाइनली 31 मार्च के बाद शेयर प्राइस थोड़ा सा बढ़ना शुरू हुआ, तो 5 अप्रैल तक शेयर प्राइस बढ़ा और 5 अप्रैल के बाद से देखेंगे तो शेयर प्राइस फिर कंटिन्यूअस डाउन ही जा रहा है। तो अब समझना यह है कि अब आगे क्या होगा। तो समझिए, अभी तो जैसे शेयर प्राइस नीचे जा रहा है तो सपोर्ट लेवल देख लेते हैं एक बार। इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो है दस रुपये अस्सी पैसा का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम दस रुपये अस्सी पैसा तक जा सकता है। यहाँ तक जाने के बाद फिर सपोर्ट लेकर ऊपर उठेगा, और अगर ऊपर उठेगा तो कहाँ तक जा सकता है, तो इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है बारह रुपया दस पैसा का। आप समझिए, एक सप्ताह में कंपनी ने कुछ कमा कर नहीं दिया, हालांकि एक माह का रिटर्न इसका लगभग साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास पॉजिटिव में है और छः माह का रिटर्न भी कंपनी का निगेटिव में है। यानी कि पिछले, अब जैसे मैंने कहा कि काफ़ी दिनों से शेयर प्राइस नीचे ही जा रहा है, तो लगभग कम से कम छः माह का रिटर्न तो इसका पॉजिटिव में होना ही चाहिए था। समझिए, वॉल्यूम कंपनी में अच्छा खासा क्रिएट होने लगा। ये एक थोड़ा राहत देने वाला खबर है। एक दिन में 50 लाख, दो दिन में 70 लाख, एक सप्ताह में एक करोड़ और एक माह में जहां पहले तिरासी लाख ही वॉल्यूम क्रिएट होता था, अब एक सप्ताह में एक करोड़ और जितना एक सप्ताह में वॉल्यूम क्रिएट होता था उतना देखेंगे तो एक दो दिन में मिलाकर ही क्रिएट होने लगा है। यानी कि वॉल्यूम कंपनी का अच्छा खासा बढ़ने लगा है। लेकिन क्या इतना ही काफ़ी है इस कंपनी का एनालिसिस करने के लिए? नहीं, अब हमें फंडामेंटल भी देखना होगा कि कंपनी का फंडामेंटल कितना मजबूत है। तो आइए देखते हैं। देखिए, कंपनी का बुक वैल्यू है दो रुपया सोलह पैसा। इस मामले में कंपनी परफेक्ट है। एक पेनी स्टॉक का बुक वैल्यू मैं सामान्यतः एक रुपये से अधिक होता है तो उसको भी परफेक्ट कहता हूँ, यहाँ तो दो रुपये से भी अधिक है, तो इस मामले में ठीक है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी अठारह परसेंट, यह काफ़ी ज़बरदस्त है। रिटर्न ऑन इक्विटी अठा वैसे तो पेनी स्टॉक का पंद्रह परसेंट से अधिक रहे तभी परफेक्ट माना जाता है, यहाँ अठारह परसेंट है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि आर ओ सी अभी बीस बीस पॉइंट चार परसेंट है, काफ़ी अच्छा है। अब देखिए कंपनी के ऊपर कर्जा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कर्जा धीरे धीरे कम हो रहा है। साठ करोड़ का कर्जा है, ये थोड़ी चिंता की बात है, लेकिन अच्छी बात है कि कर्जा कम हो रहा है और कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी इकहत्तर करोड़ रुपये का, तो कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। और दिक्कत यह है कि कंपनी का जो प्रॉफिट होता है वो क्वार्टर टू क्वार्टर कम होते जा रहा है। क्वार्टर टू में इसका प्रॉफिट हुआ था चार करोड़ इक्यावन लाख का, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर रह गया रह गया चार करोड़ बयालीस लाख का। और अभी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, तो उसमें देखा जाएगा कि बढ़ा कि कम हुआ। अगर बढ़ता है तो थोड़ा राहत देने वाली खबर होगी। देखिए इसमें जो प्रमोटर्स हैं उनकी हिस्सेदारी है तैंतीस पॉइंट एक पाँच परसेंट। फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वालों की भी इसमें हिस्सेदारी है अच्छी खासी, लगभग अठारह पॉइंट चार चार परसेंट। और जो अपने देश के इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनकी भी हिस्सेदारी है लगभग एक पॉइंट चार पाँच परसेंट की। लेकिन दिक्कत ये है कि पिछले कुछ समय में इन तीनों ने, प्रमोटर्स ने, एफ I I और डी I I ने इस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी घटाई है। ये काफ़ी चिंता की बात है। अगर फंडामेंटल ठीक है, वो तो दिख रहा है कि इतना भी कोई बुरा फंडामेंटल कंपनी का नहीं है, अच्छा है, तो फिर ये लोग अपनी हिस्सेदारी घटा क्यों रहे, तो ये चिंता की बात है। हालांकि पब्लिक ने अपनी हिस्सेदारी बीच बीच में बढ़ाई भी है, छियालीस पॉइंट नौ छः नौ छः परसेंट इनकी हिस्सेदारी है। तो पब्लिक तो जब जब मौका मिलता है बाई करती रहेगी, पब्लिक का बढ़ना घटना मायने नहीं रखता है। लेकिन अगर इनका बढ़ना घटना जारी रहा तो ये चिंता की बात हो सकती है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर तिरासी परसेंट लोग इस कंपनी के शेयर्स को सेल करने की सलाह दे रहे हैं, जबकि सिर्फ बारह परसेंट लोग इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने के लिए कह रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल बात करें हमें करना क्या है, तो एक पेनी स्टॉक है, तो पेनी स्टॉक में हमें हमेशा रिस्क बना रहता है, इसीलिए इसमें इतना ही इन्वेस्टमेंट करना है जितना अगर डूब जाए तो तनाव नहीं हो। और अगर आप ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए तभी कोई चिंता की बात नहीं है, इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने दीजिए और उसके बाद तो शेयर प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा। स्वाभाविक है कितने दिनों तक नीचे रहेगा, जब जाएगा तो वहाँ पर आप अपना आ, अगर प्रॉफिट होता है तो अच्छी बात है, नहीं भी होता है तो कम से कम अपना जितना लागत लगा है लागत निकाल लीजिएगा। वैसे अगर लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी में आए हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है, लंबे समय तक बने रहिए, आपको मुनाफा होगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप उसमें comment में पूछिए, उसका मैं रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जहाँ मैं सबसे बातें करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।